CBSE board परीक्षा 15 फरवरी से शुरू होने वाली है। वहीं CBSE बोर्ड का नया साल अप्रैल में शुरू होने वाला है। CBSE बोर्ड ने शैक्षणिक साल 2024-25 में कई बदलाव किए। CBSE अलग शैक्षणिक सत्र में छठवीं से लेकर बारहवीं तक के छात्राओं के लिए एक नया प्रणाली लागू करने जा रहा है, जिसमें छात्राओं को 40 क्रेडिट पॉइंट शामिल करने होंगे। नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari news. CBSE board के छात्रों को 40 क्रेडिट पॉइंट्स पाने के लिए एक साल में कक्षाओं में 1200 घंटे की उपस्थिति पूरी करनी होगी। दरअसल CBSE ने नेशनल क्रेडिट फ्रेमवर्क के तहत स्कूलों में एक गाइडलाइंस जारी की है। यह फ्रेमवर्क शिक्षा के गतिशीलता और बदलाव लाने के लिए किया जा रहा है। इसके लिए केंद्र सरकार द्वारा गठित एक उच्च समिति ने स्कूल में उच्च शिक्षा तक के लिए एक इंटीग्रेट क्रेडिट एक्यूमुलेशन और ट्रांसफर फ्रेमवर्क तैयार किया है, जिसके तहत छात्राओं को सेक्शन और स्किल विषय में क्रेडिट्स दिए जाएंगे। वैसे तो नेशनल क्रेडिट फ्रेमवर्क सभी कक्षाओं के लिए है, लेकिन इसे खास तौर पर नौवीं से लेकर बारहवीं कक्षा तक के बच्चों के लिए तैयार किया जाएगा। CBSE बोर्ड के निदेशक डॉक्टर विश्वजीत शाह ने इस संबंध में सभी स्कूलों को दिशा निर्देशक भिजवा दिए हैं। एक क्रेडिट हर हफ्ते के एक घंटे सेक्शन या दो घंटे प्रैक्टिकल कार्य के बराबर होगा। एक क्रेडिट पॉइंट का मतलब है पंद्रह घंटे की थ्योरी के लिए, जबकि एक क्रेडिट पॉइंट तीस घंटे की थ्योरी और प्रैक्टिकल पॉइंट दोनों के लिए होगा। छात्राओं को एक साल में बारह सौ घंटे की पढ़ाई के लिए चालीस क्रेडिट पॉइंट मिलेंगे। CBSE कक्षा छठवीं से लेकर आठवीं तक के बच्चों के लिए भी कई बदलाव किए जा रहे हैं। छात्राओं को वोकेशनल कोर्स को भी क्रेडिट पॉइंट दिए जाएंगे। खास तौर पर दसवीं से लेकर बारहवीं तक के बोर्ड में काफी चेंजेस किए जा रहे हैं। इसके साथ ही छठा और सातवां विषय रखने वाले छात्रों को इसका अलग-अलग लाभ मिलेगा। वहीं तीन, चार, पाँच, छह, सात विषय प्रत्येक के लिए दो सौ दस घंटे निर्धारित किए गए हैं और इसके लिए सात-सात क्रेडिट पॉइंट दिए जाएंगे। CBSE स्कूल ऑर्गेनाइजर के सचिव सतीश कुमार झा ने कहा कि क्रेडिट पॉइंट पहली बार लागू किए जा रहे हैं। इससे बच्चों को इंटरमीडिएट के बाद हायर education में एनरोलमेंट में काफी फायदा मिलेगा, जहां उन्होंने इस क्रेडिट पर वेटेज भी मिलेगा। कक्षा नौवीं से लेकर सभी विषयों के कुल चालीस पॉइंट मिले जाएंगे। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari news के साथ। धन्यवाद।